आज हम बनाएँगे बैंगन की बहुत ही सिंपल तरीके से स्वादिष्ट सब्जी, जो बनाने में बहुत ही आसान है। आप देख पा रहे हैं कि ये दिखने में कितनी स्वादिष्ट लग रही है, ये खाने में भी स्वादिष्ट बनी है। तो इसको बनाने के लिए मैंने कुछ इस प्रकार के छोटे वाले बैंगन ले लिए हैं और उन्हें धोने के बाद में अच्छे से कट करके देख लिया है कि कोई कीड़ा वगैरह नहीं है। फिर हमने इस प्रकार की गहरी कढ़ाई ली है जिसमें बैंगन अच्छे से भुन जाएं। इस प्रकार की कढ़ाई में तेल कम लगता है और बैंगन हमारे अच्छे से भुन जाते हैं। तो इसमें हम बैंगन को अच्छे से भून लेंगे और भूनने के बाद में हम इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। हमें अभी सारे बैंगन को अच्छे से भून लेना है, लगभग नब्बे परसेंट के बाद में ये कच्चे रह जाते हैं, तो हम इसे यहीं पर भून लेंगे। इससे इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। फिर दूसरी कढ़ाई ले ली है जिसमें जीरा, दालचीनी और तेज पत्ता ले लिया है। आप और खड़े मसाले भी ले सकते हैं। दो मीडियम साइज के प्याज अच्छे से चॉप कर लिए थे, उन्हें भी हम भून लेंगे। कढ़ाई चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो आयरन वाली कढ़ाई थी तो उसमें बैंगन में भी आयरन होता है, तो baingan Ki Sabzi थोड़ी काली पड़ जाती है, इसलिए मैंने कढ़ाई चेंज कर दी है। फिर हमने ले लिया है अच्छे से लहसुन और इसे भी हम भून लेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिए, यदि आपको लहसुन पसंद नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। जब लहसुन भी अच्छे से भुन गया था तो हमने इसमें दो मीडियम साइज के टमाटर जो अच्छे से चॉप कर लिए थे उनको भी हम भून लेंगे। और आप देख पा रहे हैं कि अच्छे से भून चुका है, तेल इसमें से सेपरेट हो गया है। हम इसमें डाल देंगे नमक और नमक डालने के बाद में हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे, जिसमें लाल मिर्च, हल्दी, धनिया, अमचूर और एक अचारी मसाला मैंने रेसिपी डाल रखी वो वाला डाला है, जिससे ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। जो bharwa baingan होते हैं उनमें जो मसाला भरते हैं वह वो वाला ही है। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और इस प्रकार से हम इसे भून लेंगे। हमने इसमें पानी नहीं डाला है, ढककर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे ताकि जो हल्दी मिर्च का कच्चापन है वो निकल जाए। इससे सब्जी बहुत स्वादिष्ट बनती है। तो हम देख पा रहे हैं कि मसाला हमारा लगा भी नहीं है और मिर्च मसाले अच्छे से पक भी गए हैं। तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसे अच्छे से और हम पका लेंगे। अब आप देख पा रहे हैं कि जो हमारी जो पानी डाला था वो अच्छे से उबलने लग गया है और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा और उबाल लेते हैं, मतलब ये है कि पानी बिल्कुल उबल जाना चाहिए। फिर हम इसमें डाल देंगे बैंगन और बैंगन को भी हम इसमें पका लेंगे। तो इससे जो मसाला है वो बैंगन के अंदर अच्छे से भर जाएगा, तो मैं बैंगन का फीकापन निकल जाएगा और मसाले इसमें अच्छे से चले जाएंगे। तो इस प्रकार से बैंगन बहुत ही टेस्टी लगेंगे, सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। अब हम इसमें डाल देते हैं कुछ हरी मिर्च, हमने पहले नहीं डाली तो अब हम डाल देते हैं। ये ज़्यादा मुलायम भी नहीं रहेंगी, थोड़ी क्रंची रहेंगी तो अच्छी लगेंगी। तो अब आप देख पा रहे हैं कि हमारी सब्जी कितनी अच्छी बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही सिंपल तरीके से, इसमें ना हमने ज़्यादा मसाले यूज किए हैं और ना ही इसमें ज़्यादा झंझट है। बहुत ही इजी तरीके से ये सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। अब कढ़ाई में, लोहे वाली में भी बना सकते हैं, लेकिन सब्जी को तुरंत निकाल के रख दीजिए, फिर कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारी सब्जी बन चुकी है, आप देख पा रहे हैं। तो baingan Ki Sabzi को हम इस तरह से और बहुत ही सिंपल तरीके से टेस्टी सब्जी बना के तैयार कर सकते हैं। ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। जिन लोगों को baingan Ki Sabzi पसंद नहीं आती है तो हमें इस प्रकार से बीच-बीच में चेंज करके सब्जी बनाते रहने चाहिए, जिससे खाने वाले का इंटरेस्ट बना रहे। तो आप देख पा रहे हैं सब्जी कितनी टेस्टी बनकर तैयार हुई है। आप इसे पराठे के साथ खाइए, चपाती के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank.